सो हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है एक बार आपका फिर से आपके अपने चैनल jrfadda पे। तो बात अपन करने वाले हैं कि क्या आपने भी अपना लक्ष्य बना रखा है, टारगेट बना रखा है 2024 दिसंबर में JRF करने का, और आपने लक्ष्य बना रखा है कि Management सब्जेक्ट से जो है मुझे इस बार JRF लेना है, तो बिल्कुल आप ये मान के चलिए कि बिल्कुल सही जो है प्लेटफॉर्म पे आए हैं, क्योंकि चैनल है अपना jrfadda और चैनल पे आप सभी को प्रिपरेशन करवाई जाती है, तैयारी करवाई जाती है UGC NET examination की, जहां पे पेपर वन और पेपर टू दोनों की ही तैयारी जो है आपको अपने इस चैनल के माध्यम से बढ़िया तरीके से जो है आप कर सकते हैं। बात ऐसी है कि हमें जो है हमारा, अ, JRF 2024 दिसंबर हमने टारगेट बनाया है, लक्ष्य बनाया है। हम लोग कैसे जो है चीजें कर पाए, क्या हमारी अगले पांच से छह महीने की जो है स्ट्रैटेजी, हमारी रणनीति होने वाली है, क्या चीजें हमें करनी है और कौन सी चीज हमारे लिए बेटर है, पूरा का पूरा जो प्लान है आप सभी के सामने डेफिनेटली मैं पेश करने वाला हूं। आज मैं ये बात नहीं करूंगा कि हमारा सिलेबस क्या है, कैसे क्या करेंगे वो करेंगे, बट येस कुछ चीजें हैं जो आप सभी को ध्यान में रखनी है आपकी प्रिपरेशन, आपकी तैयारी के दौरान, जो कि डेफिनेटली आप सभी को हेल्प करने वाली है आपकी तैयारी में। पर चैनल पे पहली बार आए हैं तो let me introduce myself. मेरा नाम है योगेश और चैनल है अपना jrfadda। Channel पे मैं आप सभी के लिए अब से लेके आने वाला हूं Management Paper 2 की क्लासेस। यदि आप सभी भी Management के स्टूडेंट हैं तो बिल्कुल जो है शेयर सेशन को बिल्कुल कर दीजिए आपके दोस्तों के साथ जो कि Management Paper 2 जिनका है और Management से जो है JRF उन्होंने अपना टारगेट किया है। देखो कुछ गोल्डन टिप्स वे डेफिनेटली जो है हम लोग बोल सकते हैं, पर उससे भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उनको अप्लाई करना है ना। मैं टिप्स तो बता दूंगा, पर क्या हम उसको फॉलो कर रहे हैं, that is very important. और किसी भी तैयारी को शुरू करने से पहले हमें जो है एक प्रॉपर प्लान हमारे पास होना चाहिए। अगर आप सभी को ध्यान में है तो बचपन की बातें हैं ना, मतलब बिल्कुल बचपन से चीजों को कनेक्ट डेफिनेटली करवाना चाहूंगा मैं। हम क्या करते थे जब बचपन में हमें, जब हमारा जब नया सेशन होता था तो हम लोग बचपन में नई नई बुक्स जो है लेके आते थे और हमें बड़ा अच्छा लगता था उनको कवर अप करना, और है ना बड़े चाव से बड़े खुशी के साथ उनको कवर करना है, स्टिकर लगाने हैं, बहुत सारी चीजें हम लोग करते थे। और जो पहला पेज था हमारा इंडेक्स था, इंडेक्स का डेफिनेटली हम लोग जो है उसको देखा करते थे। भाई मैंने तो भैया देखा है, मैं ये देखता था कि यार इस साल मुझे क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन से नए चैप्टर जो है मेरे पास इस बार मेरी नई क्लास में आए हैं और कौन कौन चीजें मैंने जो पिछली बार पढ़ी थी क्या वो इस बार है। मैंने तो भैया देखा था कि टेंथ में जब मैथ्स में साइन थीटा कॉस थीटा था तो कॉमर्स जब मैंने ली और तब क्या मेरी इलेवेंथ में मैथ्स के साथ में भी क्या साइन थीटा कॉस थीटा आएगा, वो तो मैंने भी चेक किया था। तो बिल्कुल हम लोगों ने सबने किया है। तो सेम मैं आप सभी को ये बताना चाह रहा हूं कि जब भी हम लोग कोई तैयारी कर रहे हैं, हम लोग कोई प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सर आपको ये बिल्कुल पता होना चाहिए कि क्या हमें चीजें ध्यान में रखनी है, ऐसे कौन से स्टेप है जो हमें फॉलो करने हैं और ऐसे कौन सी चीजें हैं जो हमें नहीं भी करनी है, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमें अवॉइड करनी। तो ज्यादा समय नहीं लूंगा आप सभी का, सीधे हम लोग चलते हैं। देखो क्या होता है, एक बहुत बढ़िया लाइन बोली गई है कि a good strategy dependent on a good plan. एक आपकी जो अच्छी जो रणनीति होती है आपके एक अच्छे प्लान पे जो है निर्भर करती है। कैसे करती है सर? आपका प्लान क्या होना चाहिए जो आपको बिल्कुल you know ऊंचाइयों तक लेके जा सके। सबसे इंपॉर्टेंट है be clear about your objective. आपके क्या उद्देश्य हैं, आप करना क्या चाहते हो, उनके बारे में क्लैरिटी बिल्कुल आप सभी को होनी चाहिए। एक विजन जो है आप सभी का बिल्कुल सेट होना चाहिए, एक मिशन जो है आप सभी का सेट होना चाहिए, जो कि हम Management में पढ़ते भी हैं, है ना। विजन और मिशन दोनों अलग-अलग चीजें हैं, बट कहीं ना कहीं एक ही डायरेक्शन में जो है जा रही होती हैं। यस और नो? तो आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि भैया इस बार का मेरा जो टारगेट है नेट का है, या जिनका नेट हुआ हुआ है उनका जो टारगेट इस बार मेरे को जो है JRF करना है, या आपका सीधा टारगेट है यदि आप बिगनर हैं, आपने बिल्कुल अपना लक्ष्य बना रखा है कि सर इस बार मुझे JRF लेना ही लेना है, तो आप अपने, आप अपने विजन के प्रति, आप अपने उद्देश्यों, अपने ऑब्जेक्टिव्स के प्रति क्या होने चाहिए सर, क्लियर होने चाहिए। भाई Management में भी तो हम लोग यही पढ़ते हैं, जब भी हम बिजनेस स्टार्ट करें तो सर जी हमारे उद्देश्य क्या है, हम करना क्यों चाहते हैं, क्यों हम लोग इतना सब कुछ कर रहे हैं, तो पहले उसकी क्लैरिटी जो है आप सभी को डेफिनेटली होनी चाहिए। उसके बाद सर क्या करना है, आपने भैया अपना विजन, अपने ऑब्जेक्टिव, अपने जो उद्देश्य है वो सेट कर लिए, आपको रियलिटी चेक करना है। सर रियलिटी चेक करने से क्या मतलब है कि आपको बिल्कुल ये देखना है कि हम लोग कितने पानी में हैं। देखो एज ए मेंटर मैं आप सभी को कभी भी गलत एडवाइस नहीं दूंगा या मैं कभी को कभी धोखे में नहीं रखूं, नहीं रखूंगा कि भैया मैं जो है आपका JRF करवाऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, बट यस हेल्प डेफिनेटली जो है मैं आप सभी की करूंगा और it is a part of help only. Reality check हमें करना है सर, वो रियलिटी चेक हम लोग कैसे करेंगे भैया? मान लो आज जो है आप सभी ने अपनी तैयारी शुरू करी है, ठीक है सर, आप सभी को मैं सबसे पहले देखूंगा कि जो भी आपका, चलो पेपर वन और पेपर टू, पेपर वन चलो ठीक है हमारा हो गया है, पेपर टू में हमारे इतना वास्ट हमारा सिलेबस है, इतना कुछ जो है हमें करना है। पहले जिस भी सब्जेक्ट, जैसे Management की हम लोग बात कर रहे हैं बेटा, सबसे पहले आप सभी को पिछले साल का, मैं तो बोल रहा हूँ अभी जो जून में पेपर हमारा आया है, यदि आपने वो नहीं देखा है तो दीजिए, या पिछली बार हमारा जो दिसंबर 2024 का जो तेईस का जो हमारा पेपर था, डेफिनेटली जो है आप सभी को उसको देखना चाहिए। सर एक रियलिटी चेक हो जाएगा, क्या क्या हो जाएगा, आपको अपने आप एक चीजें पता लग जाएगी कि यार कुछ टॉपिक्स हैं जो मेरे से बन रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो मेरे से बन रहे हैं, मुझे पता है कि वो किन टॉपिक से जो है पूछे गए हैं।
और मुझे ये भी पता लग जाएगा कि यार इस एरिया के जो क्वेश्चंस है ना वो मुझसे सॉल्व ही नहीं हो पा रहे हैं, तो मतलब उस एरिया पे मुझे जो है फोकस करने की ज्यादा जरूरत है और जहां पे क्वेश्चंस मेरे से बन रहे हैं उसको थोड़ा सा जो है मुझे पॉलिश करने की जरूरत है। ऑफ कोर्स आप सभी ने जो है सारी की सारी चीजें आपकी ग्रेजुएशन और अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ी हैं, बट येस कहीं ना कहीं जो है पढ़ा तो सर हमने होता है, पर यूनिवर्सिटीज में इतना अच्छा नहीं पढ़ाया जाता है सो that हम जो है JRF की जो है अप्रोच लगा जाए, क्योंकि यूनिवर्सिटी के एग्जाम में सर थ्योरेटिकल हमारा पूरा पेपर आता है, हमें बस लिखना होता है उसके बारे में। सर यहाँ पे आपके पास ऑब्जेक्टिव्स एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं जो केवल और केवल, बेटा मैं तो ये बात जानता हूँ जब आपके पास कंसेप्चुअल नॉलेज होगी तभी जो है आपके पास आपसे जो एमसीक्यूज हैं सर वो आप उनको सॉल्व कर पाओगे। तो अपने आप की सर जो रियलिटी चेक है वो बिल्कुल आप सभी को करना है। उसके बाद सर हमें हमारे जो गोल्स हैं बिल्कुल सेट कर लेने हैं, है ना। अपने लक्ष्य निर्धारित अपन करेंगे कि मुझे इस एरिया में फोकस करना है, मुझे पेपर वन पे फोकस करना है या मुझे पेपर टू पे सबसे ज्यादा फोकस करना है, है ना, या पेपर टू के भी किस पोर्शन में, किस यूनिट में मेरे को जो है ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है, ज्यादा दिक्कत परेशानी आ रही है, वो जो है डेफिनेटली आप सभी को सेट करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग जो है आप अपना जो है एक्शन प्लान डिजाइन करेंगे। हम यही तो पढ़ते हैं Management में, सब कुछ देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग जो है क्या करते हैं सर जी, क्या करना है हमें वो देखते हैं, पॉलिसीज हम लोग बनाते हैं हमारे ऑब्जेक्टिव डिसाइड करने के बाद। तो सेम हमें जो है हमारे क्या करना है सर जी, एक्शन प्लान जो है हमें डिजाइन करना है कि अब आगे व्हाट नेक्स्ट, जो कि डेफिनेटली मैं आप सभी का जो है पूरी की पूरी हेल्प करने वाले करने वाला हूं अपने आगे आने वाले सेशंस में। तो एक छोटा सा हमारा एक गुड प्लान हो सकता है। अब सर प्लानिंग तो हमारी हो गई, पर हमारा स्टडी प्लान कैसा होना चाहिए, है ना। हम लोग सब बनाते हैं स्टडी प्लान, पर सर फॉलो कौन कौन करता है? सर बहुत ही कम। पर स्टडी प्लान हम लोग फॉलो क्यों नहीं करते हैं सर जी? वो अच्छा स्टडी प्लान नहीं होता है। सर कैसा हो सकता है? दो तीन चीजें हैं जो मैं डेफिनेटली ध्यान में रखता हूं और मैं चाहूंगा कि जो भी मुझे देख रहा है डेफिनेटली जो है कुछ चीजें ध्यान में रखे सो that आगे जो है हमें हेल्प मिले। सर सबसे पहले बी हैबिट फॉर्मिंग। सर इसका क्या मतलब है? सर इसका मतलब ये है कि मैं अगर आपको बोलूं कि यार वो एक आदमी है ना, उसका JRF इसलिए निकला क्योंकि वह सुबह उठ के चार घंटे पढ़ता था, फिर सोता था, फिर चार घंटे पढ़ता था, फिर सोता था, फिर चार घंटे पढ़ता था, मतलब ऐसा कुछ उसका स्केड्यूल था, ठीक है। बिल्कुल भी जो है घर से बाहर नहीं गया, वो रातों को ही पढ़ता है, बस पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहे हैं, ठीक है। तो सर सबके लिए ना अलग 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 होता है, तो आपको अपना स्टडी प्लान जो है अपने अपनी हैबिट के अकॉर्डिंग बनाना है। भाई I am early bird, मुझे जो है जल्दी उठने की आदत है, मैं सुबह चार बजे उठ के पढ़ सकता हूँ। बट कोई बच्चा ऐसा होता है कि सर सुबह नहीं उठ पाता है, तो वो रात को जो है बढ़िया अच्छे से पढ़ पाता है। तो आपको अपने अकॉर्डिंग जैसा आपकी बॉडी को सूटेबल है, है ना, because because at the end यदि आप अपनी बॉडी को तकलीफ तो बिल्कुल हमें थोड़ी देनी चाहिए, देखो कंफर्ट जोन से डेफिनेटली बाहर निकलना चाहिए, बट इतना भी नहीं कि हम लोग ज्यादा हार्म कर रहे हैं, हमसे नहीं हो पा रहा है, सुबह बिल्कुल नींदों में हम लोग जग रहे हैं, नहीं पढ़ाई हो पा रही है, तो वेस्ट कर रहे हो भैया आप अपना समय। इससे अच्छा सो लो, मेरे को तो जब ऐसा ही करता हूँ, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलूंगा, जिस पल मुझे नींद आ रही होती है मैं सारे काम छोड़ के भैया पहले सो जाता हूँ। क्योंकि जब आपको नींद आ रही है और उस टाइम पे आप पढ़ाई कर रहे हो तो ना तो आप पढ़ाई कर पाओगे ना आपकी नींद ही आ पाएगी। तो मैं पहले अच्छी सी एक नैप ले लेता हूँ, छोटी सी आधा एक घंटे की, उसके बाद बढ़िया माइंड फ्रेश करके बढ़िया पढ़ने बैठता हूँ, जो क्वालिटी का जो है हम लोग पढ़ पाते हैं। ठीक है, तो भैया क्या करना है, एक ऐसा स्टडी प्लान हमें हमें बनाता है जो हमारी हैबिट के अकॉर्डिंग हो। नेक्स्ट क्या है, Effective time table. Time table बनाना देखो बहुत ज्यादा जरूरी है। टाइम टेबल भी कैसा बनाना कि सर आज जो है हमें क्या करना है, आज जो है हमें क्या करना है या कल जो है आप क्या करोगे, उसका जो आपके पास टाइम टेबल है वो आपके पास आज रात को सोने से पहले ही होना चाहिए। नहीं कि मुझे कल क्या करना है रात को सोने से पहले मेरे दिमाग में या कहीं पे आप लिख लिख सकते हो कि कल मुझे जो है यूनिट टू के यूनिट टू के कुछ कंसेप्ट हमने समय समझने हैं, यूनिट वन जो है मेरी कंप्लीट हो गई है तो उसके मुझे जो है पीवाईक्यूज या क्वेश्चंस लगाने हैं और मुझे जो है कम से कम दोनों फर्स्ट और सेकंड जितना ही मैंने पढ़ लिया है पच्चीस क्वेश्चन जो है मुझे मिक्स लगाने हैं, इसके साथ में मुझे पेपर वन की भी तैयारी करनी है। ये चीजें मैंने लिख ली। तो वो टाइम टेबल डेफिनेटली आप सभी को फॉलो करना है, आप सभी को देखना है कि क्या आपके लिए बेटर है, है ना, ये सारी की सारी चीजें। और sir definitely very important thing कि क्वालिटी पे फोकस करना है, ना कि क्वांटिटी पे। क्वांटिटी पे मैं कभी आपको ये सजेस्ट नहीं करूंगा कि सर मतलब हंड्रेड परसेंट तो हम कितना ही पढ़, पढ़ के जाएं, पर हमेशा दस से पंद्रह या चलो ठीक है पाँच से दस परसेंट हमारे पास चीजें ऐसी आ जाती है जो कहीं ना कहीं नहीं होती है, नए एक एरिया से जो है क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, है ना। पर जितना आप लोग पढ़ रहे हो, जितना आप लोग पढ़ रहे हो उतना जो है आपको क्वालिटी का पढ़ना है, क्वालिटी का पढ़ना है। भाई सत्तर परसेंट भी अगर आप अपना सिलेबस कवर कर रहे हो तो डेफिनेटली आप सभी को सत्तर परसेंट पे आपकी कमांड अच्छे खासी होनी चाहिए, सो that जो सत्तर परसेंट से पूछा जा रहा है उसमें आपका एक भी क्वेश्चन जो है गलत नहीं होना चाहिए। तो आप सभी को क्वालिटी पे फोकस करना है रादर देन क्वांटिटी। और sir have measurable milestone. Sir इसका मतलब क्या है कि हमने कितनी तैयारी करी है उसको जांचना कैसे है, उसको टेस्ट कैसे करना है, कैसे हम लोग मेजर करें कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं, तो वो भी बहुत जरूरी हो पाता है। और वो आप सभी का हो पाएगा जब आप जो है मॉक लगाएंगे या जो है क्वेश्चंस की आप सभी जो है प्रैक्टिस करेंगे। और इन सारी चीजों में डेफिनेटली जो है मैं आप सभी की हेल्प करने वाला हूं अच्छी तरीके से, जो है बढ़िया तरीके से यूट्यूब पे भी, साथ में पेड कोर्सेज पे भी जो है हम बढ़िया तरीके से आगे के जो चार से पांच छह महीने की हमारी जर्नी है हमारे Management पे देने वाले हैं। क्योंकि अभी मैं क्यों बता रहा हूँ इन सारी चीजें, सबसे पहले हमें खुद को मैनेज करना सीखना है, उसके बाद जो है हमें Management सब्जेक्ट पे आना है। क्योंकि जब खुद की लाइफ ही अभी अगर मिसमैनेज हो पाएगी तो भैया Management सब्जेक्ट कैसे ही आप लोग कर पाएंगे, फिर तो वो है थ्योरेटिकल हमने पढ़ा, रट्टाफिकेशन किया, दैट्स इट ऑल. ऐसा नहीं करना है, बढ़िया एंजॉय करते हुए सब्जेक्ट को पढ़ना है और बस मजा आ जाए। और मेरा हमेशा से ये फोकस रहा है, जब से भी मेरा छोटा सा सात, सात आठ साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है, मैंने केवल एक इतनी सी चीज सीखी। और जब भी मैं भी मेरे स्कूल लाइफ कॉलेज लाइफ में था, मेरे को हमेशा एक चीज ध्यान में है जो मेरे टीचर बोला करते थे कि सर पढ़ना आप सभी को ऐसा है कि आप सामने वाले को पढ़ा सको। That is very important कि केवल आप खुद के लिए पढ़ रहे हो तो आप एक लिमिटेड चीज के लिए पढ़ रहे हैं, बट आप ये सोच के पढ़ रहे हैं कि यार मुझे फ्यूचर में भी जो है डेफिनेटली इसको काम में लेना है, तो उस अप्रोच से पढ़ोगे तो ज्यादा चीजों को रिलेट कर पाओगे, ज्यादा एग्जाम्पल्स के साथ रिलेट कर पाओगे और अच्छी तरीके से जो है आप लोग समझ पाएंगे। That is very important thing. शायद समझदार हैं आप सभी, समझ गए होंगे जो मैं बोलना चाह रहा हूं, क्योंकि एट द एंड हम लोग सब टीचर ही बनने वाले हैं, है ना। एट द एंड हम लोग जो है सारे के सारे टीचर बनने वाले हैं, देखने वाले हैं, लोगों बच्चों को पढ़ाने वाले हैं यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में। तो पहले हमें कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए और पढ़ना ऐसा है कि हम सामने वाले बच्चे को बढ़िया तरीके से पढ़ा सकें। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज आप सभी के लिए हो जाती है। बट सर आदत कैसे बनाएं, है ना, हमें तो नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे जो है आदत बनाएं। सबसे पहले जो अपना रूटीन है उसको अपन चेंज करेंगे डेफिनेटली, है ना। एक रूटीन देखो आपको सेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको पता है कि यार पांच बजे मेरी फाइव पी एम पे management की क्लास है, है ना, वो डेली मेरे को लेनी है, दो घंटे मेरी क्लास चलेगी। आपको पता है सर यूट्यूब पे जो है दो बजे जो है यूट्यूब पे सर पढ़ा रहे हैं, है ना, तो एक पूरा रूटीन आपका सेट हो जाएगा। आपको पता है कि पेपर वन की क्लास इतनी है, पेपर वन में ये सब्जेक्ट्स की इतनी इतनी क्लासेस हमारी चल रही है। आपको पता है कि रात को बैठ के मुझे जो है सेल्फ स्टडी भी करनी है। तो एक रूटीन बनाना, एक दिनचर्या आप सभी को एक प्रॉपर जो है फॉलो करनी है अच्छी तरीके से। अपनी प्राथमिकताओं, आपकी जो प्रायोरिटीज हैं जो आपने सेट कर रखी है, मतलब आपने जो सोच रखा है ना, देखो हर कोई हर कुछ नहीं करता है, नहीं कर सकता है, बिल्कुल सही बात है, है ना, कि मुझे ये भी चाहिए ये भी चाहिए, कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज का तो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा सर, बिल्कुल करना पड़ेगा। तो प्रायोरिटीज जो आपकी है उनको आपको सेट करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है सर, अच्छी बढ़िया नींद लेनी है और बढ़िया खाना है और सोना है और साथ में पढ़ाई भी करते रहना है। ये कभी नहीं बोलूंगा कि आप दिन में केवल चौबीस घंटे में से चार घंटे सो और बीस घंटे जो है पढ़ाई करनी है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप सभी को नींद भी क्वालिटी की लेनी है और पढ़ना भी जो है क्वालिटी का ही है, ठीक है जी। तो ये पूरा सिनारियो था। मुझे ऐसा लगता है कि पहले अपन को खुद को मैनेज होने की जरूरत है, फिर जो है हम लोग हमारे सब्जेक्ट Management पे डेफिनेटली आएंगे। अगला जो वीडियो होगा सिलेबस डिकोड में करने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें सारी की सारी चीजें आप सभी को प्रॉपर तरीके से समझाने वाला हूं। अब इसके बाद है कि sir how to start preparation, हम हमारी तैयारी को शुरू करें, करें कैसे, करें कैसे। क्या मैं ये सोच रहा हूं कि दिसंबर में एग्जाम देना है मुझे, क्या मैं सितंबर अगस्त से पढ़ना शुरू कर दूं या मैं आज से पढ़ना शुरू करूं? तो मैं आप सभी को बोलूंगा कि भैया काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, ठीक है भैया, आज से ही शुरू हमें कर देना है। क्योंकि let me clear very thing, like first thing कि चार से पांच महीने बेटा हमें डेफिनेटली सिलेबस को कवर अप करने में लगने वाले हैं। मैं ये मान के चल रहा हूं कि पंद्रह से बीस दिन मोटा मोटा हार्डली 15 से 20 दिन जो है हम लोग यूनिट को देने वाले हैं, मतलब मिनिमम 15 मैक्सिमम जो है 17-18 तक जा सकता है। फिर मैंने 20 दिन एक बार बता दिया आप सभी को। अगर हम एक यूनिट को देंगे, यूनिट एक यूनिट को दे रहे हैं, इसमें सारा इंक्लूड कर लिया मैंने, हर टॉपिक के बाद, हर टॉपिक के बाद जो है आपका एमसीक्यू पीवाईक्यू का सेशन, ठीक है जी, प्रैक्टिस सेशन, डाउट सेशन, जो भी आपके यूनिट में रहने वाला है। तो अब आप देखिए, अब आप देखिए सर, अगर हमारे पास 10 यूनिट है तो 200 दिन तो मेरे सीधे सीधे लग रहे हैं, है ना। या आप अगर मान के भी ये चल रहे हैं, 20 ना मानू, मैं मान लो 15 ही दिन मान के चल रहा हूं और हमारे पास 10 यूनिट है, तो 150 दिन तो हमारे वैसे वैसे सीधे सीधे लग ही रहे हैं, 3 महीने हो जाते हैं 150 में। और मान लो किसी में 15 दिन लग गए, किसी यूनिट में 18 दिन लग गए, 20 लग गए, तो मतलब इतना जो आंकड़ा हमारा जो है कहीं ना कहीं पहुंच जाता है। फिर भी मैं बोल रहा हूँ 4 से 5 महीने में हमें डेफिनेटली सिलेबस को हम लोग कवर अप करेंगे बढ़िया तरीके से, और लास्ट का जो 1 मंथ है डेफिनेटली हम लोग हमारे प्रैक्टिस के लिए जो है छोड़ने वाले हैं, रिविजन के लिए हम लोग छोड़ने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा जो मेरा है प्लान है वो रहने वाला है आप सभी के लिए। तो बिल्कुल कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप सभी कितने तैयार हैं मेरे साथ अपने इस नई यात्रा को, अपनी इस नई जर्नी को शुरू करने के लिए। यदि आप सभी जुड़ना चाहते हैं, आप सभी मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो पेपर टू मैनेजमेंट जो है लाइव फाउंडेशन बैच जो है, मैं डेट बता देता हूं 21 जुलाई, ठीक है, 21 जुलाई 2024 से जो है शुरू हो रहा है, शुरू हो रहा है। जिसने ले लिया है well and good, paper one पढ़ते रहिए, 8 जुलाई से पेपर वन आपका शुरू हो जाएगा। जिसने नहीं लिया है आप लोग भी एनरोल करवा सकते हो, 21 जुलाई 2024 से शुरू हो जाएगा, है ना। कंप्लीट वीडियो कोर्स आप सभी को मिलेगा, जो भी आपके डिटेल डाउट क्लियरिंग सेशन है वीडियो चैट के माध्यम से सॉल्व किए जाएंगे, और लाइव क्लासेस होंगी, कोई रिकॉर्डेड नहीं होगा भाई, बिल्कुल लाइव क्लासेस होंगी। Fun way of teaching definitely, जैसे सभी बच्चों को प्रॉब्लम आती है, जैसे एक मैंने कमेंट भी कल देखा था कि सर जो थ्योरीज हमारी होती हैं उनको वो वहां से 2-3 क्वेश्चंस हमारे बनते हैं, उनको याद करने में बड़ी प्रॉब्लम हमें आती है। तो भाई मैंने जो है कैसे याद रख, रख, कर रखी है, थोड़ा शॉर्ट ट्रिक से, थोड़ी सी चीजों से, एंड डेफिनेटली याद करने का भी तरीका सर हमारे पास होता है, क्लासेस में हम लोग डेफिनेटली जो है डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग रिसोर्सेज आप सभी को मिलेगा, टॉपिक वाइज जो है क्विज आप सभी को मिल जाएंगे, और डाउट क्लियर सेशन जो है जैसे कि बताया वीडियो चैट के माध्यम से होगा, एनीवेयर कहीं भी है आप बैठे हैं एक्सेस कर सकते हैं, इंटरैक्टिव क्लासेस होंगी, अपनी प्रिपरेशन को भी आप ट्रैक कर सकते हैं, track in the sense sir check कर सकते हैं कि कितनी तैयारी जो है आप सभी की है थ्रू टेस्ट जो भी आपके क्वेश्चंस हैं, और कंप्लीट जो है आप सभी को सपोर्ट जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो क्या आप तैयार हैं मेरे साथ अपनी इस मैनेजमेंट की जर्नी को शुरू करने के लिए? कमेंट में जरूर बताइएगा, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आ रहा हूं सर जी हमारा सिलेबस डिकोड करने वाला हूं, और साथ में बने रहिए jrfadda के साथ। धन्यवाद, thank you so much, have a nice day.